हेलो फ्रेंड्स, मैं शताब्दी और Shatabdi Daa Kitchen में मैं अपने सारे दोस्तों का स्वागत करती हूँ।
आजकल मार्केट में पके हुए कटहल बहुत ज़्यादा अवेलेबल हैं और हमारे फ्रेंड्स में ज़्यादातर लोगों को बहुत खाने में टेस्टी लगता है। तो सभी के घर में कटहल आते हैं तो मेरे घर में भी आया। मैंने बीजों को अच्छे से धोया और धूप में सुखा लिया। कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है, आराम से सूख जाते हैं। उसके बाद इनको मैंने कुकर में उबाल लिया। कम से कम 20 से 25 मिनट गैस का फ्लेम कम करने के बाद इसको उबालना है और उसके बाद अच्छे से धोकर मैंने देखिए साफ करके रखा है। किस तरह से साफ किया है मैं आज आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। बीज को लिया, उसको हाफ काट लिया और ऊपर से छिलका जो है निकाल लिया। बहुत ही इजीली ये छिलके निकल जाते हैं, बस बीज जो है अच्छे से उबल जाने चाहिए। इसकी आप कोई भी रेसिपी बनाइए पर तुरंत आप जो है इसको उबाल कर फिर छिलका हटा के टाइम लग जाता है, तो मैं पहले ही ये काम करके रख देती हूँ। उसके बाद आधे बीजों को छोटे-छोटे पीसेस में मैंने काट लिया है। इस तरह से काटना है, ये देखिए। और थोड़े से बीज को मैं ऐसे ही रख दूंगी। तो जो छोटे-छोटे बीज, छोटे-छोटे पीसेस में मैंने इसको काटा है, इसको मैं एक टिफिन बॉक्स में रख देने वाली हूँ और ढक्कन बंद कर दूंगी। और जो बड़े पीसेस हैं उसको मैं हाफ हाफ जैसे मैंने काटा था उसको थोड़ा बड़े ही काटूंगी, जैसे दाल वगैरह बनाने के लिए। और छोटे जो पीसेस हैं उसको मैं किसी भी रेसिपी में जैसे सब्जी में डालकर बनाऊंगी। तो फ्रेंड्स, जिस दिन आपको बनाना है उसके पहले दिन ये वाला काम जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। मैंने कढ़ाई जो है चढ़ा दी है गरम करने के लिए। उसमें ले लिया है सरसों का तेल और जो मैंने कटहल के जो सीड्स थे उनको उबाल के रखे थे वो इसमें मैं डाल देती हूँ। थोड़ा सा इसको फ्राई कर लेना होता है। सब्जी अगर बनाते हैं तो थोड़ा फ्राई करना जरूरी होता है। तो इसको मैंने अच्छे से फ्राई कर लिया है। थोड़ा सा कलर जैसे इसका चेंज हो जाए, कच्चापन दूर हो जाए। अब इस जैसे ही फ्राई हो जाता है तो उठा के मैं इसको एक प्लेट में रख लेती हूँ। उसी तेल में डाल दूंगी थोड़ा सा जीरा और थोड़ा सा हींग। इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। तो इसको थोड़ी देर फ्राई करने के बाद यहाँ पर देखिए मैंने दो मीडियम साइज के प्याज छोटे-छोटे पीसेस में काट लिए थे, वो इसमें ऐड कर देती हूँ। गैस का फ्लेम मैंने थोड़ा सा कम कर लिया है। तो इसको देखिए रेड होने तक फ्राई कर लूंगी और थोड़ी ही देर में प्याज जो है अच्छे से फ्राई हो जाता है। ये वैसे रेसिपी आप बिना प्याज के भी बना सकते हैं। मैंने दो छोटे टमाटर को छोटे-छोटे पीसेस में काट रखा था, वो इसमें ऐड कर देती हूँ और अच्छे से इसको मैं इसी के साथ भून लूंगी। इसमें सिर्फ सूखे मसाले पड़ते हैं। तो इसमें मैंने डाला है एक छोटा चम्मच जीरे का पाउडर, एक बड़ा चम्मच मैंने इसमें धनिए का पाउडर डाला, एक छोटा चम्मच नमक, एक छोटा नहीं इसमें हाफ छोटा चम्मच नमक डालिएगा, नहीं तो ज्यादा हो सकता है। मैंने इसमें डाल दिया है।
इसमें डालूँगी हाफ़ छोटा चम्मच हल्दी पाउडर। अब इस मसाले को बहुत अच्छे से फ्राई करना है। गैस का फ्लेम ध्यान रखिएगा, थोड़ा कम कर लीजिएगा ताकि मसाला जो है इसमें जल ना जाए। तो इसको बहुत अच्छे से मैंने इसको अच्छे से फ्राई कर लिया। अब क्या है, मसाला जल ना जाए, इसलिए मैं इसको थोड़ी देर ढक के पकाऊँगी। तीन चार मिनट के बाद ढक्कन खोलती हूँ तो देख लीजिए फ्रेंड, मसाला जो है बहुत अच्छे से फ्राई हो चुका है और जो टमाटर है ना, वो भी बहुत अच्छे से मैश हो जा रहे हैं। अब मैं इसमें डालूँगी, मैंने दो तीन चम्मच जो है दही को फेंट के रखा था, वो इसमें ऐड कर देती हूँ। अगर आप दही नहीं है आपके पास तो भी आप इसको स्किप कर सकते हैं, आप बिना दही के भी इसको बना सकते हैं। तो मैं, मेरे पास दही हमेशा होती है अवेलेबल, तो मैंने जो है इसको बना लिया है। इसमें मैंने दही ऐड कर दिया है और देखिए अच्छे से इसको मैं फ्राई कर लूंगी। इसमें मैंने थोड़ा सा जो है कश्मीरी मिर्च और थोड़ा सा गरम मसाला ऐड कर दिया। इससे जो है रेसिपी का कलर बहुत अच्छा आता है और गरम मसाले से तो आपको पता ही है कि बहुत अच्छी सी खुशबू आती है। तो इसको मैं अच्छे से फ्राई कर ले रही हूँ। अब इसको और अच्छे से फ्राई करने के लिए इसको मैं थोड़ी देर के लिए फिर से ढकूंगी। दो मिनट बाद ढक्कन खोल के थोड़ा सा पानी ऐड करती हूँ, जिससे जो है मसाले का जो एक ग्रेवी बनके तैयार हो जाए। मैं हमेशा जो है मसाला जैसे ही फ्राई हो जाता है उसके बाद जरूर मैं थोड़ा सा पानी ऐड करती हूँ। अब जैसे ही इसमें उबाल आ जाता है, जो मैंने सीड्स जो है फ्राई करके रखे थे वो इसमें ऐड कर देती हूँ और ऐड करने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर दूंगी। बहुत आसान रेसिपी है, आप जरूर बनाइएगा इस रेसिपी को। तो अब इसको मैं तीन चार मिनट के लिए ढक के पकाऊंगी। रेसिपी अच्छी लगे तो जरूर लाइक कमेंट्स कीजिएगा फ्रेंड्स। तो देखिए कटहल की जो सब्जी है वो बिल्कुल बनने को ही है। अब मैं एक बार और ढक दूंगी इसको बस दो मिनट के लिए। उसके बाद ढक्कन खोलती हूँ तो देखिए पानी बिल्कुल सूख जाता है। ये सब्जी सूखी सूखी ही अच्छी लगती है। इसे आप पूरी सब और या फिर रोटी के साथ खाकर देखिए, बहुत मज़ेदार बनती है। इसमें मैंने थोड़ा सा धनिए का पत्ता भी ऐड कर दिया है। अगर आपके पास नहीं है तो आप उसको स्किप कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स देखिए कटहल की सब्जी बनकर बिल्कुल रेडी है। इसमें मैंने गरम मसाला पहले से ही डाला हुआ था। जो फ्रेंड्स आज मेरा वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, जरूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन भी जरूर क्लिक करें ताकि जब भी मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए।